हेलो दोस्तों, 7k Kitchen में आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आज हमने बनाए हैं बहुत ही tasty pile mithe chawal, क्योंकि कल थी बसंत पंचमी और आप सभी को बसंत पंचमी की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो इस दिन के इस दिन दोस्तों एक तो माँ सरस्वती जी की पूजा होती है और साथ ही में बनते हैं mithe chawal, वो भी पीले कलर के। तो आज हमने बनाए हैं mithe chawal। तो ये mithe chawal कैसे बनते हैं, बहुत ही tasty बनते हैं। तो ये रेसिपी मैं आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगा। और आज हमने जो बनाए थे वो mithe chawal बनाए थे और काजू बादाम और किशमिश डाल के बनाए थे। तो दोस्तों ये बहुत ही tasty बनते हैं, भोग लगता है इस प्रसाद का। तो चलिए करते हैं स्टार्ट और देखते हैं कि किस तरह से बनेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने ले लिए हैं लंबे वाला चावल, आप चाहें तो सेला भी ले सकते हैं, नहीं तो ये नॉर्मल चावल है पर लंबा चावल लेंगे। और चावल जो दोस्तों लेंगे ना वो हम लंबे वाला लेंगे। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, इसको अच्छे से वॉश करना है। और दोस्तों जब भी आप चावल बनाएँ कुकर में, कढ़ाई में, तो चावल को 10 से 15 मिनट तक भिगो के ज़रूर रखें, जिससे कि वो अच्छे फूलते हैं और बहुत ही tasty बनते हैं और बहुत खिले-खिले से बनते हैं। तो इस तरह से हमें चावल को वॉश कर लेना है। चावल को वॉश करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसके अंदर बहुत सारा स्टार्च होता है। तो 2 से 3 बार आप इसे धोएँगे ना तो बिल्कुल ये ट्रांसपेरेंट हो जाएँगे। देखिए अभी पानी नज़र आ रहा है ना, तो ये ट्रांसपेरेंट हो जाते हैं। तो चलिए तब तक हम काट लेते हैं काजू और बादाम। तो काजू और बादाम को ना हम बीच में से काट लेंगे। और अगर आपके पास और ड्राई फ्रूट है, अगर आप कुछ नारियल डालना चाहते हैं या आप पिस्ता डालना चाहते हैं तो वो भी आप इसके अंदर डाल सकते हैं। आप इसके अंदर जो ड्राई फ्रूट चाहें वो डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने अभी काजू और बादाम लिया है, मैं इसमें किशमिश भी डालूँगा। पर किशमिश जो डालूँगा ना दोस्तों, इसे फ्राई करते वक्त नहीं डालूँगा, क्योंकि कई बार क्या होता है ना, किशमिश जल जाती है या वो फूल जाती है तो अजीब सी लगती है। तो जब मैं आपको लास्ट में बताऊँगा कि किशमिश आपको कब डालनी चाहिए, जिससे कि आपकी किशमिश का बहुत ही अच्छा फ्लेवर बना रहे। तो इसको बादाम और काजू को जो है ना हमने 2 पीस में कर लिया है। आप चाहें तो इसे लंबा-लंबा भी काट सकते हैं। तो इस तरह से मैंने बादाम भी काट लिए हैं और काजू भी काट लिए हैं। तो चलिए अब हम लेते हैं कुकर और कुकर में डालेंगे हम desi ghee। तो यहाँ मैंने एक बड़ा चम्मच desi ghee डाला है। एक गिलास चावल बना रहा हूँ तो मैंने यहाँ पे एक बड़ा चम्मच desi ghee का डाला है। और आप चाहें तो अगर आपको desi ghee का स्वाद अच्छा लगता है तो आप 2 चम्मच भी डाल सकते हैं। तो मैंने जो क्वांटिटी के हिसाब से डाला है वो 1 चम्मच डाला है। तो यहाँ पे मैंने लिए एक हरी इलायची। और ये ड्राई फ्रूट जब हम ये घी गर्म हो जाएगा तो सबसे पहले हम इसे अच्छे से रोस्ट करेंगे। रोस्ट करना बहुत ज़रूरी है इसे। और दोस्तों काजू बादाम जो होता है ना, जितना भी ड्राई फ्रूट होता है वो बहुत जल्दी रोस्ट हो जाता है। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा कि फटाफट इसे चलाते रहिएगा, नहीं तो ये जल जाएँगे और जल जाएँगे तो फिर बहुत ही बेकार सा फ्लेवर आएगा इसके अंदर। तो इस बात का आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा।
तो यहाँ पे मैंने काजू और वो आ, कर लिया है तो ये मैंने किशमिश ली है तो अभी मैं किशमिश बिल्कुल भी नहीं डालूँगा। सिर्फ़ मैंने काजू और बादाम को ही भूना है, उसका कारण मैं आपको आगे बताऊँगा कि मैंने किशमिश क्यों नहीं डाली, क्योंकि ऐसा होता है ना किशमिश बहुत ही जल्दी फूल जाती है और बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाती है तो उसका टेस्ट ना थोड़ा सा अजीब सा हो जाता है। तो मैं आपको आगे बताऊँगा कि किस किस टाइम पे डालेंगे हम किशमिश। तो अभी जो है ना हम काजू और बादाम को अच्छे से भून लेंगे। बस इसको भूनना है और अब हम इसमें डालेंगे चावल, जो हमने चावल भिगो के रखे थे। तो दोस्तों कभी भी आप चावल बनाएँ 10 से 15 मिनट तो उसे ज़रूर भिगो के रखिए, क्योंकि वो सॉफ्ट भी हो जाते हैं और चावल फूल जाते हैं। तो वो एक गिलास का डबल हो जाते हैं, जब आप चावल बनाते हैं तो डबल चावल बनते हैं। तो छोटे छोटे टिप्स अपनाएँगे ना तो दोस्तों आपके चावल भी बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो यहाँ पे ने चावल डाल दिए और चावल को हम अच्छे से इसके साथ फ्राई कर लेंगे। तो ऐसे रोस्ट करने हैं थोड़ा थोड़ा सा, ज़्यादा रोस्ट नहीं करेंगे, इसे अच्छे से रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने जो गैस का फ्लेम रखा है दोस्तों वो हाई रखा है, इसे लो बिल्कुल भी नहीं करेंगे। तो यहाँ पे मैंने चावल फ्राई कर लिए हैं। तो मैंने यहाँ पे जो लिए है ना, एक गिलास चावल लिए हैं, तो मैंने चीनी जो है ना वो अपनी स्वाद के अनुसार ली है। तो आप जैसा मीठा खाते हैं आप चीनी उसी के हिसाब से डालिएगा। तो यहाँ पे मैंने चीनी डाली है इसके अंदर। तो इस स्टेज में आप जब चावल भून लेंगे ना तो इसके अंदर चीनी भी डाल देंगे। आप चीनी के साथ भी भूनेंगे। और दोस्तों चीनी भी जो है ना जब मेल्ट होती है तो अपना पानी छोड़ती है। पानी का आप बहुत ध्यान रखिएगा इस चावल के अंदर। तो यहाँ मैंने एक गिलास चावल लिए हैं तो मैं उसमें डेढ़ गिलास पानी डालूँगा, क्योंकि चीनी जो है अपना पानी छोड़ेगी तो वो पानी भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा हो जाता है, तो आप इसका ध्यान रखिएगा बिल्कुल। वैसे हम चावल जब भी बनाते हैं तो एक गिलास में दो गिलास चावल डालते हैं, जब चावल को भिगो कर रखते हैं पंद्रह से बीस मिनट। तो इस तरह से जो है हमने चावल को अच्छे से भून लिया है चीनी के साथ। तो चीनी के साथ भूनने के बाद दोस्तों अब इसके अंदर हम डालेंगे पानी। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा कलर के लिए लिया है फूड कलर, और हल्दी भी, भी थोड़ी सी डालूँगा जिससे ये पीले कलर के बनेंगे। तो हल्का सा मैंने यहाँ पे ऑरेंज फ़ूड फ़ूड कलर डाला है जिससे ये येलो बनेंगे। थोड़ी सी मैं हल्दी भी इसमें डालूँगा जिसके कारण ये पीले बनेंगे। तो इस तरह से इसे अच्छे से भून लेना है। चीनी डालने के बाद भी इसे अच्छे से भून लीजिएगा थोड़ा सा। तो इस तरह से भूनेंगे, वो भी गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई रखेंगे, कोई लो नहीं करना। तो यहाँ पे जब मैंने लिया है एक गिलास चावल तो इसके अंदर मैं डेढ़ गिलास पानी डालूँगा, क्योंकि चीनी भी अपना पानी रिलीज़ कर देती है। तो यहाँ पे मैं पानी डाल देता हूँ। तो ये लिया मैंने एक गिलास, तो एक गिलास पानी डाल देंगे और फिर इसके अंदर मैं डालूँगा आधा गिलास और।
तो यहाँ पे मैंने टोटल एक गिलास के लिए डेढ़ गिलास पानी लिया है। बहुत ही रेशो आप ध्यान रखिएगा, तो बहुत ही अच्छे बनेंगे और खिले खिले बनते हैं। और दोस्तों मैंने आपसे बार बार यही कह रहा हूँ कि चावल आप जब भी बनाएं चावल को भिगो कर ज़रूर रखें, जिससे चावल फूल जाता है और चावल खिला खिला भी बनता है और फूल भी जाता है। तो इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और चलिए बॉयल आने का इसे वेट करेंगे। जब भी आप कुकर को बंद करें, चावल हो कोई भी सब्जी बना रहे हैं, पानी वाली या तरी वाली, अगर आप कोई चीज़ बना रहे हैं तो कुकर को तभी बंद करिएगा सर जब जब आपके कुकर के अंदर पानी में बॉयल आ जाए। उससे क्या होता है ना कि इसकी सीटी जल्दी बनती है, इसकी गैस बहुत अच्छी बनती है। तो इस तरह से अगर छोटा सा टिप्स अपनाएंगे ना तो बहुत ही अच्छा बनेगा ये। तो यहाँ पे मैंने छोड़ दिया है, तो यहाँ बॉयल आ गया है अब। तो इस तरह से जैसे ही बॉयल आएगा ना तो अब हम कुकर की सीटी को बंद करेंगे। अब आप कुकर के ढक्कन को हम बंद कर देंगे। तो चलिए अब इस टाइम पे ना बहुत अच्छी गैस बन जाती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती और फटाफट सीटी आ जाती है। तो यहाँ पे एक सीटी आ गई है, तो दूसरी सीटी का भी इंतजार करेंगे। तो यहाँ पे मैंने दोस्तों एक सीटी आने के बाद ना इसको सिम कर देंगे बिल्कुल गैस को, और गैस को सिम करने के बाद टाइम देख के पाँच मिनट तक सिम आंच पर आप इसे पकाएंगे। उसके बाद आप इसे स्टीम पे पकने देंगे। जब आप गैस बंद करेंगे तो इसकी स्टीम बिल्कुल भी नहीं निकालनी है। तो यहाँ गैस बंद कर दिया है, तो पाँच मिनट हो चुके हैं। तो ये देखिए मैंने कुकर को खोल दिया है। तो कुकर आप जब भी खोलिएगा दोस्तों, जब पाँच मिनट हो जाए, गैस रिलीज हो जाए, आपका सीटी से सारी गैस रिलीज हो जाए, तब उसके बाद पाँच मिनट में बाद खोलेंगे। तो अब मैं डालूंगा यहाँ पे किशमिश। तो दोस्तों यहाँ मैं अब किशमिश डालूंगा और किशमिश डालने के बाद फिर से दस पंद्रह मिनट के लिए इसको स्टीम से बंद कर दूंगा। इसका कुकर का ढक्कन लगा दूंगा ताकि वो स्टीम के अंदर जो है अभी चावल और पकेगा और जितनी भी हमारी किशमिश होती है ना वो थोड़ी थोड़ी अंदर से फूल जाएगी। उससे क्या होता है, किशमिश का जो फ्लेवर है वो बना रहता है और किशमिश काली बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। इस स्टेज पे आप किशमिश डालेंगे ना तो आपकी किशमिश कभी काली नहीं पड़ेगी। तो चलिए पाँच से सात मिनट हो गया है, तो लीजिए बनकर तैयार हो गए हैं बहुत ही tasty से खिले खिले से चावल। और और ये mithe chawal दोस्तों एक बार ज़रूर ट्राई करके दे, देखिएगा, desi ghee में बनते हैं और बहुत ही tasty लगते हैं दोस्तों। तो चलिए इसे अच्छे से करते हैं मिक्स। और ये देखिए कितना अच्छी रंगत आई है इसके अंदर, कितना अच्छा कलर आया है। तो BASANT PANCHAMI में दोस्तों हमारे यहाँ यही बनते हैं चावल और इसी चावल का भोग लगता है। तो इस तरह से अगर आप भी चावल बनाएंगे ना तो आपके चावल बहुत ही tasty बनेंगे। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बनकर तैयार हो गए हमारे खिले खिले से चावल। तो करते हैं इसे सर्व। तो लीजिए यहाँ पे बनकर तैयार है बहुत ही tasty से mithe chawal की रेसिपी आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ। तो आप एक बार रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये खाने में बहुत ही tasty लगते हैं। तो ऊपर से डालेंगे हम desi ghee, और desi ghee तो दोस्तों इसके अंदर भर भर के डलता है और desi ghee का स्वाद जो इसके अंदर आता है ना, आप इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे ना तो सभी खुश हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने कुछ काजू बादाम ऊपर से लगा लिया है, साथ में थोड़ी सी KISHMISH डाल देंगे तो इसका फ्लेवर और बढ़ जाता है। तो बनकर तैयार है बहुत ही tasty से mithe chawal. तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी।